गणेश महाराज की याद बचपन में एक मूवी आती थी माय फ्रेंड Ganesha, उसके कई सारे पार्ट्स थे। वो क्यूट से गोलू मोलू, वो हमारे गणेश महाराज, उनकी जब हम बड़े हुए तो सीख मिली कि इनके ये अवतार थे, इन्होंने ये काम किया। तो आज बस हम वही जानने वाले हैं कि गणेश महाराज किस चीज़ के प्रतीक है, जो ये हमारा फेस्टिवल है Ganesh Chaturthi, गणेश महोत्सव, ये क्यों मनाया जाता है, उनकी एक दांत होने की स्टोरी क्या है, प्लस उनका जो जन्म हुआ या उनका बोले तो निर्माण, उसमें जीवन प्रवाह हुआ, वो चीजें कैसे हुई और उनके जीवन से हम क्या-क्या सीखे, सीख ले सकते हैं, आज हम यही सब कुछ जानने वाले हैं। Ganesh Chaturthi है ना, हमारे हिंदू धर्म का बहुत बड़ा त्योहारों में से एक है। इसमें एक तो चतुर्थी, एक दिन जिस दिन विसर्जन किया जाता है, और उससे पहले पूरा गणेश महोत्सव होता है दस दिन के लिए, जिसमें हम मूर्ति लेके आते हैं, स्थापित करते हैं और उसको अपने घर पे रखते हैं, और जब Ganesh Chaturthi के दिन हम उसको विसर्जन करते हैं। ये पूरा त्यौहार आपकी सुख समृद्धि के लिए, भाईचारे के लिए और तरक्की के लिए किया जाता है। क्या आपको पता है कि हमारे गणेश जी आए कैसे? उनका कोई जन्म नहीं हुआ था। उन्हें माता पार्वती ने मिट्टी से बनाया और बाद में उनमें जीवन फूंक दिया। इसमें हुआ क्या कि जो हमारे शंकर महाराज थे वो वहां पे प्रेजेंट नहीं थे। तब जब वो पार्वती माँ से मिलने आए तो बाहर एज ए द्वारपाल गणेश महाराज थे और उन्होंने शिव महाराज को मना कर दिया कि आप अंदर नहीं मिल सकते, माता व्यस्त है। तो इस चीज पे शिवजी महाराज को तो पता ही नहीं था, तो वो गुस्से में आए और उन्होंने उनका सर काट दिया। बाद में पार्वती माँ भी आई, वहां पे और चीजें भी हुई और शिवजी महाराज को अपनी गलती का एहसास हुआ और उन्होंने जो भी पहला प्राणी का सर मिला उसको ही लगा दिया, जो कि हमारा गजानंद, मतलब एक हाथी का सर लगाया गया। अब आपने देखा हो तो हाथी के ना दो दांत होते हैं, ठीक है, बट गणेश महाराज के एक ही दांत है। तो इसके पीछे भी बहुत सारी कहानियां हैं, तो अब हम वो जानने वाले हैं कि गणेश महाराज के दांतों के पीछे की कहानियां क्या हैं। तो एक बार ना परशुराम, जो कि अपने विष्णु के भी अवतार है, छठे अवतार है, वो शिवजी महाराज से मिलने गए। तो हुआ क्या कि शिवजी महाराज अपने ध्यान में थे और बाहर अपने गणेश महाराज थे। तो गणेश महाराज ने मना कर दिया कि अभी आप नहीं मिल सकते क्योंकि शिवजी महाराज अपना ध्यान में, आपसे बाद में मिलना। बट परशुराम भी बहुत गुस्से वाले थे, उन्हें ऐसा लगा कि मेरा अपमान हो रहा है, तो उन्होंने गुस्से में आके प्रहार किया और अपने फरसे से प्रहार किया। अब ऐसा था कि इतने शक्तिशाली थे कि गणेश महाराज उस फरसे को रोक सकते थे, बट जो फरसा था ना परसु, उस फर, परसु उस फरसे का नाम था, वो शिव महाराज ने दे रखा था। तो उसकी सम्मान रखने के लिए उन्होंने वो वार अपने ऊपर ले लिया और उस वार से उनका एक दांत टूट गया। ये है एक कहानी तो ये है, और दूसरी कहानी है कि जब महाभारत जो हमारी लिखी गई है, जो इतना बड़ा महाकाव्य है, वो महर्षि महर्षि वेद व्यास लिख रहे थे। तो अभी उनको पता था कि पूरी कहानियाँ क्या है, बट वो लिख नहीं पा रहे थे, इतना बहुत बड़ा ग्रंथ है। तो उन्होंने अपने गणेश महाराज की हेल्प मांगी कि भगवान जी आप मेरी हेल्प कर दीजिए। गणेश महाराज ने भी एक कंडीशन पे हेल्प करने की हाँ भर दी कि आप बिना रुके एक परवाह मतलब एक फ्लो में आप कहानी सुनाओगे और मैं लिखता चला जाऊँगा। तो वेद व्यास जी ने ऐसा ही किया कि एक फ्लो में कहानी सुनाने लग गए, उन्होंने आँख बंद की और सुनाते चले गए कहानी। अब हुआ क्या कि जो कलम थी ना, वो कलम काम करना छोड़ गई। पहले मोर पंख टाइप की कलमें होती थी तो वो घिस गई, तो अब वो लिख नहीं पा रहे थे गणेश जी। तो उन्होंने क्या किया कि अपना दांत तोड़ा और उससे ही लिखने लग गए, क्योंकि वो सेक्रीफाइस करना पड़ा, क्योंकि इतना बड़ा महाकाव्य है और इतना जो ज्ञान भरी चीजें उनको लिखनी थी। ये भी इसके बाद की भी एक कहानी अच्छी है कि जब दस दिन बाद वेद व्यास जी ने अपनी आँखें खोली, गणेश महाराज का टेम्परेचर हाई हो रखा है, वो बिल्कुल गर्म हो रखे है इतना लिखते लिखते लगातार। तो क्या किया वेद व्यास जी ने, जो साथ में ही सरोवर था, तालाब था, वहाँ पे उनका स्नान करवाया। और इसी के लिए जो दस दिन है, तो जो अपना गणेश महोत्सव है दस दिन चलता है, उसके बाद विसर्जन कर दिया जाता है कि आप जो वेदव्यास जी ने स्नान करवाया था उसी के उसमें कि भैया विसर्जन। अगली कहानी है अपने चंद्रमा से रिलेटेड। एक बार ना इंद्र महाराज ने अपने दावत दी और जो गणेश जी के साथ उनके जो वाहन हो गया, चूहा हो गया, सांप वगैरह, ये काफी सारी चीजें जा रखी थी साथ में। बट जो चूहा था ना वो चल नहीं पा रहा था, तो इसके ऊपर चंद्रमा हंसने लग गए। तो गणेश जी ने अपनी जो सवारी है चूहा, उसकी अपमान सहन नहीं हुआ उनसे और उन्होंने गुस्से में अपना दांत तोड़ के चंद्रमा पे फेंक दिया। एक ये भी कहानी है। दूसरी कहानी इसी से एसोसिएटेड ये है कि जो टूटा हुआ दांत था ना, तो वो अपने गणेश महाराज अपने जो परशुराम ने तोड़ा था उसको हमेशा अपने साथ रखते थे। तो जब चंद्रमा हंसा तो उसको निकाल के फेंक दिया। अब ये दोनों कहानियाँ हैं और हर जो अपना सोर्स है उसमें तो थोड़ा बहुत ना डाइवर्ट होता रहती है चीजें अपने सोर्स से, क्योंकि जो हमारे पास कहानियाँ हैं वो या तो हमें सुनने में आई है डायरेक्ट, ऐसा नहीं है कि लिखी हुई है वहाँ से पढ़ लो, तो थोड़ा बहुत चेंजेस होते रहते हैं, तो इसमें आप किसी को कोई ब्लेम नहीं कर सकते। जैसे कि हमें सबको पता है कि गणेश जी का वाहन चूहा है, तो क्या आपको पता है कि चूहा कैसे बना हमारे गणेश जी का वाहन? तो इसके पीछे भी बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है। हुआ क्या, एक मुसिकासुर करके एक राक्षस था और उसको वरदान था कि वो ना किसी भी जन्म लेने वाले से के हाथों नहीं मरेगा।
कोई भी जन्म, जिसका भी जन्म हुआ है उसके हाथों नहीं मरेगा। हुआ क्या था, जैसे कि मैंने आपको बताया कि गणेश जी का जन्म नहीं हुआ, वो तो माता पार्वती ने बनाया था और फिर उसमें प्राण डाल दिए गए थे। तो गणेश जी बिल्कुल सही पात्र थे उस राक्षस का वध करने के लिए, मूषिकासुर का वध करने के लिए। अब मजे की बात यह हुई कि जो मूषिकासुर की पत्नी थी ना, वो पार्वती की बहुत बड़ी भक्त थी। तो उन्होंने क्या किया कि भैया अपना, अपने जो पति थे उनकी रक्षा के लिए पार्वती की आराधना की। तो पार्वती जी ने उनको भी वरदान दे दिया कि भैया मैं आपका जो पति है उसकी रक्षा मैं करूंगी। अब गणेश महाराज दुविधा में कि क्या किया जाए। अल्टीमेटली हुआ क्या कि जो मूषिकासुर था उसको अपनी गलती का एहसास हुआ और उन्होंने गणेश जी से अरदास की कि मुझे आप अपना वाहन के रूप में ले लीजिए। तो वो जो मूषिकासुर था ना, वो अपना चूहा, एज ए चूहा, मूसा भी बोलते हैं जिसको हम, एज ए चूहा हमारा गणेश जी का वाहन बन गया। एक कहानी भी बहुत फेमस है कि एक बार ना कार्तिकेय, जिनका वाहन अपना मोर था, और गणेश जी अपने चूहे वाले, तो उन्होंने अपना ऐसी मजाक मजाक में टांग खिंचाई स्टार्ट हो गई कि तेरा तो बस चूहा है, चली हुई कितना पाएगा, और मेरा मोर है, मैं तो बहुत जल्दी वो कर लूंगा। तो उन्होंने एक मजाक मान लो या एक कंपटीशन मान लो, वो स्टार्ट हुआ और उन्होंने शर्त लगाई कि जो भी तीनों लोग का सबसे पहले चक्कर लगा देगा ना, वो जीत जाएगा। तो कार्तिकेय शर्त लगी, कार्तिकेय अपने मोर पे बैठे और पूरा चक्कर लगाने के लिए निकल गए। बट गणेश जी महाराज, उन्होंने क्या किया, अपने चूहे पे बैठे और अपना शिव महाराज और पार्वती जी के तीन चक्कर लगाए और वो शर्त जीत गए। उन्होंने ये इससे ये दिखाया कि आपके जो माता पिता ही है ना, वो तीनों लोक से भी ज्यादा बढ़ के है। तो ये ना जो गणेश जी महाराज, ये बुद्धि के भी प्रतीक है कि आपको बुद्धि है, संयम है, संतुष्टि है, वो चीजें भी। आपको ये जानकर भी हैरानी होगी, जो हमारे स्वतंत्रता सेनानी थे ना, फ्रीडम फाइटर्स, उन्होंने भी ये त्यौहार बहुत मजे धूमधाम से मनाया और इसको इतना फेमस किया। जैसे अपने बाल बाल गंगाधर तिलक थे, उन्होंने पूरे महाराष्ट्र में फेमस कर दिया और पूरे साल में ये मान लो कि बड़े बड़े क्रांति क्रांतिकारियों का ये जमावड़ा होता था, लोगों को जोड़ते थे अपने देश के लिए, एक सम्मान, सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट का पूरा काम किया जाता था इसके थ्रू। अंग्रेज इससे काफी तकलीफ में भी आए। जो भी महाराष्ट्र में नेटवर्किंग करनी थी ना उस टाइम, एक इवेंट की जरूरत होती थी, वो इवेंट हर साल ये इवेंट होता था, गणेश महोत्सव। दस दिन Ganesh Chaturthi के दिन पूरे कई सारे लोग मिलते थे। अंग्रेजों ने इसके ऊपर काम भी करना स्टार्ट किया। अगर आप 1905 स्वराज, <clears throat> जब बंगाल विभाजन हुआ और ये चीजें होने के बाद इस पे पूरा रोक लगाने का भी पूरा कारनामा किया उन्होंने। आप गणेश जी के जीवन से क्या क्या सीख सकते हो? हजारों चीजें हैं जो आप सीख सकते हो। जैसे कि अभी अभी हमने सीखा कि आप अपने माता पिता से बढ़ के कुछ भी नहीं होता जीवन में, वही आपके तीन लोक सब वही है। एक ये, दूसरा जैसे महाभारत वाली कहानी से सीखने को मिला कि एक बार जो आप काम स्टार्ट कर दो ना, चाहे कुछ हो जाए उसको खत्म करके ही रुकना है।
जैसे आपने परशुराम वाली या शिव महाराज वाली कहानी से कि एक बार आपने जो रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ली उसको दिलो जान से पूरा करना, चाहे आपको अपने प्राण की आहुति क्यों ना देनी पड़ जाए। तो आप सभी को Ganesh Chaturthi की हार्दिक शुभकामनाएं।